कि हाल थ्याल भाहियो मैं आज वच्छत के उपर और सीम यह है कि कबूतर को खुले ही रहते हैं बलगतरम से और आज की वीडियो तौपिक थोड़ा इंटरस्टिंग है आज थोड़ी वीडियो लंबी नहीं होगी बट देखने क्या होगा आपको दिखाता हूं मैं एक कबूत अंदर है दिखाता हूं कबूतर को चक्च किजें जो कबूतरों को रोटी डाला था यह दि अंदर यह तो बन अन्दर के पक कम-टर खुले हूं है यहां पे फृड़ भी रख दिया आज बैहतरी मैं से रखा तो मैंने कल था यह पर लिगक्नि इसके उपकाने लगे कबूत बनाएंगे एग फ्राइब खाएंगे खाएंगे और जो दूसरा हम लोग एक खाते उसको यहां रख जी लेकिया यह पर अंडा दे दिया है इसको उठा लेते हैं और इसको लेके चलते हैं कबूत रोगे नीचे रखने के लिए को लेके हम लोग यहां पर आचुके हैं जान के अंदर अब इसकी नीचे रख देते हैं रखो अजाली रखो, तो बैट पाईगी है, अजब बच्चा निकलता है, तो गाईज अब कमेंट करके बताईगा, बच्चा कितरी में निकलता है, घजाली की बात मुझे यकीन बिल्कुल नहीं है, घजाली संडे को खरीद के लाया है, यूजिए हम लोगे मुर्जी अजिए देखते हैं बैट जाती है, तो बैट आटे नीचे मुर्गी कंडा इसलिए रखा है, क्यूंकि गर्मियों में हम दो कबूतर के बच्चे नहीं निकालेंगे, अब तो आप मैं सीधा कबूतरों के बच्चों के लिए चेचक की दवा बनाते हैं अब चेचक के बच् चेचक की दवा बनाते हैं लगा देते हैं उनके कबूतरों के लिए बना रहे हैं चूला और पोटेशियन हम लोग ठोड़े मिला देते हैं और लगा देते हैं बस यह और कबूतरी जो भी हम बगों ने का अंडा रखा है उसके ओपर जाके बैट चुकी है और यह मोटा कब दूंगता अंदर जाने की पताने क्यों कर रहा है मैंने इंको थोड़ा अच्छा दिखाने के लिए बाहर निकाला था तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना यह पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए सब्सक्राइब करिए ठैंक्यों फॉर वाचिंग अ